आज हम सिर्फ एक कप चावल से नाश्ता बनाएँगे और इसमें तेल का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आपको ये नाश्ता बहुत ही पसंद आएगा, जालीदार, हल्का फुल्का और टेस्टी बनता ये नाश्ता। इसे बनाने के लिए आपको बाहर से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं, सभी सामग्री घर पर ही मिल जाएगी। अगर आपके पास घर में कुछ ना हो तो आप ये नाश्ता ज़रूर ट्राई करना। और इसके साथ हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी सी चटनी। हेलो फ्रेंड्स, Netra's Kitchen में आपका स्वागत है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। chawal ka nashta बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में डाल देंगे एक कप कच्चे चावल। और ये नाश्ता बनाने के लिए आप कौन सा भी चावल का इस्तेमाल कर सकते हो। अब इस चावल को हम अच्छे से धो लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पानी डाल दिया इसमें और इसे दो से तीन बार पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि इसमें से जो गंदगी है वो निकल जाए। चावल को धोने के बाद हम इसे कम से कम दो घंटे के लिए भीगने देना है। चावल अच्छे से भीग जाएंगे तो ही इसका नाश्ता बहुत ही अच्छा बनेगा। अगर आपके पास टाइम हो तो आप इसे पूरी रात भी भीगने दे सकते हैं। अब यहाँ पर दो घंटा हो चुका है। आप देख सकते हैं चावल कितने अच्छे से फूल गए हैं। ये अच्छे से भीगा है कि नहीं ये चेक करने के लिए इसे हम तोड़ के देखते हैं। ये देखिए बहुत ही आसानी से चावल टूट रहा है, इसका मतलब चावल अच्छे से भीगा है। अब हम इसे पीस लेंगे। अब एक मिक्सी जार लेंगे और चावल को हम जार में डाल देंगे। यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है कि इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है पीसते वक्त। अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप दही और तीन से चार हरी मिर्च डाल देंगे और एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है नाश्ते का। अब जार का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। आप यहाँ पर लहसुन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये देखिए स्मूथ सा बैटर बन के तैयार हो चुका है। अब बैटर को हम एक बर्तन में डाल देंगे और कुछ भी इसमें डालना नहीं है और इसे तीन से चार मिनट तक अच्छे से फेंट लेंगे, जिससे ये बैटर थोड़ा सा फ्लफी सा हो जाएगा। हल्का सा फेंटने के बाद ये ऐसा हो जाता है। ये बैटर एकदम स्मूथ सा नहीं है, ये बिल्कुल दानेदार है। ऐसे ही हमें दानेदार बैटर चाहिए, तभी हमारा नाश्ता जालीदार बनेगा। अब हम इसमें नमक डाल देंगे। आप नमक चावल को पीसते वक्त भी डाल सकते हो। फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पर तड़का भी डाल सकते हो या फिर आप बारीक कटी हुई सब्जियाँ भी डाल सकते हैं। अब इस बैटर में इनो डालने से पहले हम एक कढ़ाई में पानी डाल देंगे और पानी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब हम इस बैटर में इनो डाल देंगे। एक पैकेट लिया है मैंने इनो का, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैं आपको सबसे इम्पोर्टेंट एक टिप्स बताऊंगी। ये बैटर ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, मतलब मैंने जैसे बनाया ना वैसे ही होना चाहिए। अगर बैटर काफ़ी गाढ़ा हो जाएगा तो स्टीम करने के बाद ऊपर से ये काफ़ी ड्राई हो जाएगा और खाने में टेस्टी नहीं लगेगा। इनो डालने के बाद बिल्कुल भी वेट नहीं करना है, तुरंत ही इसे मिक्स करना है। जैसे आप इसे मिक्स करोगे ना तो ये बैटर थोड़ा सा फ्लफी हो जाएगा।
अब हम इसे स्टीम करने के लिए एक केक टिन में डाल देंगे। सभी बैटर केक टिन में डालने के बाद हम इसे स्टीम होने के लिए रख देंगे। टिन को कढ़ाई के अंदर डालने से पहले हम इसके नीचे स्टैंड रख देंगे, फिर ये रख देंगे। इसे हम ढककर मीडियम टू लो फ्लेम पे 15 से 20 मिनट तक स्टीम होने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पर 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए जो हमारा नाश्ता है वो अच्छे से स्टीम हो चुका है। नाश्ता अच्छे से स्टीम हो चुका है कि नहीं, इसके लिए आप टूथपिक की सहायता से चेक करें और टूथपिक अच्छे से साफ निकला है तो मतलब यह अंदर से अच्छे से स्टीम हो चुका है। अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं और इसे पाँच से दस मिनट तक ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। जैसे हमारा नाश्ता ठंडा हो जाएगा वैसे हम इसे डिमोल्ड कर लेंगे। पहले साइड से चाकू यूज़ कर लेंगे जिससे ये बहुत ही आसानी से निकल जाएगा और इस तरीके से हम उल्टा कर लेंगे और इसे निकाल लेंगे प्लेट में। ये देखिए कितना सॉफ्ट और जालीदार नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। आप इसकी जगह कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर इस्तेमाल कर सकते हो और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। ये करने से आपका नाश्ता बहुत ही दिखने में अच्छा दिखता है। केक टिन में बनाने का ये फ़ायदा है कि काफ़ी सारा आपका नाश्ता बनके तैयार होता है। अब हम इस नाश्ते को कट कर लेंगे। आपको कट करने से लग रहा होगा ना कितना ये सॉफ्ट बना है और इसे केक की तरह मैं कट कर रही हूँ, जिससे ये दिखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। ये देखिए कितना परफेक्ट, सॉफ्ट और अंदर से एकदम अच्छे से स्टीम हो चुका है। इसे मैं एक आपको तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना जालीदार बना है। अब हम इसके साथ फटाफट से एक चटनी बनाते हैं। तो चटनी बनाने के लिए एक जार में थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे, दो हरी मिर्च डाल देंगे, थोड़े से अदरक के टुकड़े डाल देंगे, नमक डाल देंगे, एक छोटा चम्मच चीनी डाल देंगे और जो हमने चावल का नाश्ता बनाया ना उसमें से थोड़ा सा हिस्सा डाल देंगे इसमें और थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। जैसे हम ढोकले के लिए चटनी बनाते हैं सेम उसी की तरह चटनी बनानी है। तो ये देखिए हमारी चटनी बनके तैयार है। अब हम इसे सर्व करते हैं। तो लग रहा है ना बहुत ही टेस्टी नाश्ता। अगर आपको बहुत ज़्यादा ऑयली फूड नहीं खाना चाहते तो आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करना। नाश्ता खाने में बहुत ही अलग लगता है, ना ही इडली जैसा ना ही ढोकले जैसा, टेस्ट इसका बहुत ही अलग आता है। तो आप इसे बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं या फिर सुबह के नाश्ते में बना सकते हो। तो ये देखिए हमारा बहुत ही हेल्दी नाश्ता बन के तैयार है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको भी बहुत ही पसंद आएगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।